तो उस दिन की तरह आज भी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। पाइन पैलेस से लोटस पैलेस तक जाना इम्पॉसिबल थी। आज पूरा डे लेडी पिन पाइन पैलेस में ही बिताई थी। अनिल के साथ रुककर वो बहुत रिलैक्स थी तो वो बस सो गई थी। वो जब उठी तो अनिल उसके लिए डिनर बनाई थी। दोनों एक साथ डिनर करती है। अनिल लेडी पिन के लिए प्यार से बहुत सारी खाना बनाई थी। लेडी पिन टेबल पर बैठे इतने सारे खाने को देखकर एकदम सरप्राइज़ थी। अनिल बहुत हैप्पी थी कि वो आज फ़र्स्ट टाइम लेडी पिन के लिए खाना बनाई है। लेडी पिन सबको देखकर कहती है, अनिल, अब बस भी करो, मुझे ये खाकर लोटस पैलेस वापस भी जाना है। पर अनिल नहीं मानती है, वो उसे इतनी सारी खाना खुद से सर्व भी करती है और उन्हें सब कुछ खाना भी पड़ता है। अगले सीन में अनिल उसे कहती है कि आगे की प्लेट धोने में वो उसकी हेल्प करेगी, पर लेडी पिन उसे स्ट्रिक्टली मना कर देती है। वो जब प्लेट वॉश करके वापस आती है तो अनिल सोफे पर बैठे हुए थे। लेडी पिन उसे आस्क करती है, इतनी रात हो गई है, तुम अभी तक सोए क्यों नहीं? अनिल कहती है, नहीं, वो आज लेडी पिन के साथ बस टाइम बिताना चाहती है। लेडी पिन उसके पास आती है और उसके शोल्डर पे अपनी हेड रखती है। अनिल उसके हाथ को होल्ड करते हुए कहती है, क्या आप आज पूरी रात मेरे साथ बात करना चाहोगे खुनपिन? वो नोटिस करती है, लेडी पिन मना नहीं करती है और ना ही वो अपनी हाथ हटा लेती है। कुछ टाइम बाद लेडी पिन आस्क करती है, अगर प्रणोद बस प्रिंस आनंदवाद की फ्रेंड है तो वो अनिल की इतनी क्लोज क्यों लगता है? तो अनिल आंसर देती है, जब वो इंग्लैंड में पढ़ाई कर रही थी तो ग्रैंड प्रिंस ने ही उसे भेजा था उसकी केयर करने के लिए। तो उस बीच उन दोनों के बीच बेस्ट फ्रेंड जैसे रिलेशन बन चुकी थी और वो उससे बहुत ही ज़्यादा बात करता है। लेडी पिन कहती है, पर उस दिन तो मैंने देखा था वो तुम्हारे हाथों पर किस किया था। अनिल ना समझने की प्रिटेंड करती है, किस? उसने मुझे किस की थी? ओह अच्छा, मुझे उसे ये बोलकर चिढ़ाना बहुत पसंद है कि मैं एक रॉयल प्रिंसेस हूँ और वेस्टर्न कल्चर में कोई भी अगर उसके क्लोज होता है तो वो उसके हाथ पर किस करता है, तो खुनको ने ऐसा ही किया। लेडी पिन कहती है, but Anil, kiss is kiss, इसमें डिफरेंस क्या है? अनिल भी एकदम कॉन्फिडेंट होकर कहती है, नो खुनपिन, kiss is not kiss, kiss अलग अलग टाइप की होती है और उसकी अलग मीनिंग भी। ये कहते ही अनिल लेडी पिन की क्लोज आ जाती है और उसके हाथ को होल्ड करती है और उसकी बैक साइड पर किस करती है।
सडनली अनिल को इतनी क्लोज महसूस करते हुए लेडी पिन की हार्ट बीट बहुत फास्ट हो जाती है। अनिल स्माइल करते हुए कहती है, इसे नॉर्मल किस कहते हैं, जो बस थैंक्स या फिर प्लेजर देने के लिए किया जाता है। अनिल झुककर उसके हाथ पर किस कर रहे थे, जिससे अनिल की क्लॉथ थोड़ी नीचे आ गई थी। उसे ऐसे अनकंफर्टेबल ड्रेस की पोजीशन में देखकर लेडी पिन अपनी साँसें रोक लेती है। फिर अनिल उसकी और क्लोज आती है और उसकी आँखों पर किस करती है। इसे बटरफ्लाई किस करती है, जो हम बच्चों को करते हैं, अनिल कहते हैं। फिर वो लेडी पिन की चिक्स को होल्ड करती है और अपनी नोज़ से उसे रब करती है। And slowly slowly Anil lady pin की लिप की क्लोज आती है और अपने लिप से उसके लिप को टच करती है। हल्के से टच करने के बाद अनिल पीछे आती है और लेडी पिन से कहती है कि ये लिप किस है जो क्लोज फ्रेंड्स करते हैं और दो लवर एक दूसरे को करते हैं अपने लव को एक्सप्रेस करने के लिए। लेडी पिन माना अनकॉन्शियस थी, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। अनिल की फिंगर उसके लिप पर रब हो रहे थे। लेडी पिन ऐसा फील करती है मानो वो कोई दूसरी वर्ल्ड पर है। और इधर अनिल वो तो रोकने की नाम ही नहीं ले रहे थे, वो बस इस सिचुएशन की फ़ायदा ले रहे थे और बस डीप जा रहे थे। अनिल उसे अगेन किस करते हैं। इस बार उसकी लिप्स बहुत सॉफ्ट थी और ये किस बहुत डीप थी। लेडी पिन की साँसें रुक जाती है और इस बार उन्हें और भी ज़्यादा सरप्राइज कर देते हुए अनिल उसे किस करते हुए अपनी टांगियों को यूज़ करती है। लेडी पिन की पूरी वर्ल्ड मानो वहीं पर थम जाती है, वो एकदम पॉज हो जाती है। अनिल की टांगियों जब वो महसूस करती है तो वो अपनी आँखें बंद कर लेती है। अनिल धीरे धीरे मूव करती है और उसके कानों में जाकर कहती है, दिस इज़ फ्रेंच किस, जो क्लोज होते टाइम एक पार्टनर दूसरे पार्टनर को करती है। ये कहते हुए अनिल लेडी पिन के नेक को होल्ड करती है और उसे धीरे धीरे सोफे पर पुश करती है। अनिल जैसे ही ये कहती है, लेडी पिन उसे पीछे पुश करती है और वहाँ से भागकर वो दूसरे रूम में चली जाती है। कॉज वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। ये उसकी लाइफ की फर्स्ट किस थी जो अनिल ने चुरा लिया। वो दूसरे रूम में आते ही डोर को लॉक कर देती है। ये उसकी लाइफ की फर्स्ट एक्सपीरियंस थी। ऐसी फीलिंग्स उसने कभी फील नहीं की थी। इधर अनिल भी डरी हुई थी। वो जल्दी से भागकर लेडी पिन के पीछे आती है और डोर को ओपन करने के लिए कहती है। वो इतनी डरी हुई थी कि रूम में खुद को छुपा लेती है। अनिल बार बार डोर पर नॉक करती है और उसे ओपन करने के लिए कहती है, पर लेडी पिन नहीं खोलती है। तो अनिल वहाँ से सैड फील करते हुए अपने बेडरूम में चली जाती है।
और यहाँ पे ये पार्ट एंड होती है। See you soon in next part. Bye bye.